नमस्कार। आज हम बीकर सेट की सहायता से धारिता को समझेंगे और शिक्षार्थी इसे अपने दैनिक जीवन से जोड़ पाएँगे। इस गतिविधि का उद्देश्य है तरल पदार्थों की धारिता को समझना और अनुमान लगाना, विभिन्न धारिता मापने वाले उपकरणों की तुलना करना और धारिता के जोड़ और घटाव की अवधारणाओं को अप्रत्यक्ष रूप से समझना। बीकर सेट का उपयोग छात्रों को धारिता की अवधारणाओं के बारे में सिखाने के लिए किया जाता है। इसमें 50 मिलीलीटर, 100 मिलीलीटर, 250 मिलीलीटर, 500 मिलीलीटर और 1000 मिलीलीटर के विभिन्न प्रकार के बीकर हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमें इस गतिविधि को करने के लिए तरल पदार्थ की आवश्यकता होगी। आइए इस गतिविधि के लिए एक दैनिक जीवन का उदाहरण लें। आज सुबह पौधों में पानी डालने के लिए मैंने एक बाल्टी भरी। 10 मग प्रयोग करने के बाद बाल्टी का पानी खत्म हो गया, अर्थात जितना पानी उस बाल्टी में आता है वह बाल्टी की धारिता है। क्या आप बता सकते हैं बाल्टी की धारिता कितनी हुई? जी हाँ, 10 मग। अब बीकर सेट का प्रयोग करके धारिता को और बेहतर तरीके से समझते हैं। क्या आप यह बता सकते हैं कि किस बीकर की धारिता सबसे ज्यादा है और किस बीकर की सबसे कम? जी हाँ, इस बीकर की धारिता सबसे ज्यादा है और इस बीकर की सबसे कम है। अब गतिविधि को और प्रभावित बनाने के लिए हम छोटे बीकर का उपयोग करके एक बड़ा बीकर भरेंगे। उदाहरण के लिए आइए इस बड़े बीकर को लें। हम इसे कैसे भर सकते हैं? बड़े बीकर को भरने के लिए हम इस छोटे बीकर का प्रयोग करेंगे। इसे तरल पदार्थ से भरकर इस बड़े बीकर में कुछ इस प्रकार से तब तक डालते रहेंगे जब तक यह पूरा ना भर जाए। आइए तो ये करते हैं।
जैसे कि हम देख सकते हैं कि इस छोटे बीकर का पांच बार इस्तेमाल करके यह बड़ा बीकर पूरा भर गया। इस गतिविधि से हमने अप्रत्यक्ष रूप से बीकर सेट का उपयोग करके तरल पदार्थों का योग दिखाया है। इसी तरह से हम बीकर के अलग-अलग संयोजन का उपयोग करके तरल पदार्थों से घटाव भी दिखा सकते हैं। तो इस तरह शिक्षक दैनिक जीवन का उदाहरण लेते हुए इन बीकर सेट्स की सहायता से तरल पदार्थों की धारिता, उनकी तुलना और अप्रत्यक्ष रूप से जोड़ और घटाव को कक्षा में समझा सकते हैं। धन्यवाद।